नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पवन ढाकला। दोस्तों, आज आपने थोड़ी देर पहले वीडियो भी देखी होगी, एक बहुत ही अच्छी शुरुआत कह सकते हैं, परंपरा कह सकते हैं, हुई है गांव रसीना से। और रसीना इस श्रेणी में शायद दूसरा गांव है जो इस श्रेणी की शुरुआत करने का जो वो जाता है वो जाता है गांव टोंठा को। चलिए दोस्तों, बहुत अच्छा हुआ और इसमें सभी ग्रामीणों ने पार्टिसिपेशन अपना किया और सभी लोगों ने अपने गांव के बच्चे की मदद के लिए हाथ आगे बढ़ाए और इसके साथ साथ ये भी परिवार को भी विश्वास दिलाया और कि ये कहा गया कि जब बच्चा यहाँ पर आएगा, जितना भी उसके इलाज में खर्च हो, चाहे एक करोड़ रुपए लगे, वो गांव निवासी और हम सब समाज छत्तीस बरादरी मिलके इस परिवार की मदद करेंगे। और हम प्रार्थना भी करते हैं परमपिता परमेश्वर से कि इस बच्चे को ज़िंदगी बख्शे और इसके आप लोगों के जो काम है किए गए, जो पुण्य का काम आप कर रहे हैं, उससे इस बंदे की ज़िंदगी लगे। दोस्तों, नाम लेना ठीक नहीं, लेकिन फिर भी जो मुझे याद आ रहे हैं और बड़ा अच्छा लगा मुझे, गांव के जो सरपंच साहब हैं उन्होंने इक्कीस हज़ार रुपये से शुरुआत की। इसके अलावा जो जिला पार्षद हैं श्री जितेंद्र टाया जी अहमदपुर से, उन्होंने ग्यारह हज़ार रुपये दिया। और उसके बाद पचास हज़ार रुपये की रकम फ़ोन पर ही आ, सिर्फ वीडियो देखने के बाद जो हमारे जाम्बा से सरपंच साहब हैं लाभ सिंह जी और श्री सतपाल जी, उन्होंने फ़ोन पर ही पचास हज़ार रुपये की भाई की मदद की। दोस्तों, मदद देखिए, हम भी मानते हैं, समझते हैं ये चीज़ और बिल्कुल मेरे सेंटिमेंट आप ही के साथ हैं। और क्योंकि ये जो घटनाक्रम है ये बढ़ते जा रहे हैं और हर दिन किसी की मदद करना शायद सबके हाथ में नहीं है, क्योंकि जो ये मदद करने का जो एक सिलसिला है, इसी में कहीं ना कहीं कोई भी केस हो, मैंने देखा है कि कुछ सिलेक्टेड लोग ही हमेशा आगे आते हैं। और लेकिन मैं इस बार आप सबसे जितने भी हमारे बच्चे, खासकर रसीना से, बस्तड़ी से, साज से, अहमदपुर से, पूंडरी से, संगरौली से, इन बच्चों से विशेष निवेदन है मेरा और स्पेशल निवेदन मेरा गांव रसीना के बच्चों से है कि सही में मैं उसके घर कल भी गया था, आज भी गया, टूटा फूटा घर पड़ा है भाई साहब। और उनकी जो माता जी है उनका देहांत जब अभी वो आ, कोरोना का टाइम था, उस समय वो बाहर थे विदेश में ही डोंकी लगाने के लिए, उस समय उनकी माता जी का देहांत हो गया। और जो भाई है वो भी शायद बेरोजगार है और परिवार को संभालने की क्षमता नहीं रखता। इसलिए ऐसे परिवारों के समाज ही काम आता है और हमारा समाज इस मामले में कहीं ना कहीं एक निर्णायक भूमिका निभा रहा है और एक बहुत अच्छा कार्य कर रहा है। मदद तो दोस्तों हर व्यक्ति को चाहिए, चाहे वो इंडिया में है चाहे वो बाहर है, लेकिन कुछ सिलेक्टेड केस होते हैं, कुछ ऐसी सिचुएशंस होती हैं जहां पर हम सब लोगों को प्रयास करना चाहिए। इसके साथ साथ देखिए, मैंने बताया कि लाखों की जो योगदान है वो देने वाले भी लोग हैं, लेकिन आपका योगदान बहुत महत्वपूर्ण है, चाहे वो आपका योगदान इक्कीस सौ रुपया हो। और मुझे बड़ी खुशी हुई आज वहाँ पर हमारे मित्र भी हैं, दोस्त भी हैं, राजेश टाया जो अपना गांव से ही हैं, रसीना गांव से, और जेसीबी का काम है, काला बोलते हैं उनको, उन्होंने भी अपने कमाई से, नेक कमाई से इक्कीस सौ रुपये का योगदान वहाँ पर दिया। दोस्तों, आप सभी से विशेष आग्रह है, जो बच्चे बाहर रहते हैं, हमारे बच्चे किसी भी समाज से हों, कोई भी हो, कि आप अब पैसे की कोई कमी नहीं रहेगी। आप इस बच्चे को जल्दी से जल्दी तुरंत यहाँ पर भेजने की प्रबंध करें। और इसमें अगर आपको किसी तरह की कोई मदद चाहिए, कोई किसी का लेटर चाहिए, या जो भी वहाँ की जो फॉर्मेलिटीज़ हों, क्योंकि वो डोंकी पर गया है और आपको पता है कि डायरेक्ट फ्लाइट लेना शायद आसान नहीं है, लेकिन इसका सोल्यूशन दोस्तों आपको करना है। हम सिर्फ आपको पैसा प्रोवाइड कर सकते हैं, वो हम आपको प्रोवाइड करेंगे, कितने पैसे लगेंगे। इसलिए आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है कि इस बच्चे को जल्दी से जल्दी भेजने की व्यवस्था आप करें और जैसे ही यहाँ पर ये लैंड करता है आप हमें बताएं, हम इसके हॉस्पिटलाइजेशन की और जो इसकी रिपोर्ट्स हैं वो भी आप पहले भेज दें, ताकि आ, हम आ, इसके जो इलाज का प्रबंध कर सकें, किस हॉस्पिटल में कराना है, कैसे कराना है। और दोस्तों उम्मीद रखिए, विश्वास रखिए, गुरु ब्रह्मानंद जी पे हमें पूरा भरोसा है कि इस बच्चे को जल्दी से जल्दी वो तंदुरुस्त करेंगे। और इसके साथ साथ न तो ये ताली बजाने का समय है, ना शायद बधाई देने का समय है, लेकिन फिर भी मैं ग्राम निवासियों को, रसीना के ग्राम ग्राम निवासियों को विशेष तौर पर धन्यवाद देता हूं कि एक छोटे से नोटिस पर, एक दिन के नोटिस पर सैकड़ों की संख्या में वो लोग आए और इसके साथ साथ उन्होंने ये बात हमारी भी मानी और हम सब लोगों ने मिलकर ये एक डिसीजन लिया कि चैरिटी बिगिंस एट होम, कि हमें इस चीज़ की अच्छे कार्य की शुरुआत अपने घर से करनी चाहिए, हमारे परिवार से हो, हमारे गांव से हो। और जो हमने टारगेट रखा है एक लाख डॉलर का, आप सब लोगों के आशीर्वाद से, आप सब लोगों के प्रयास से शायद वो जल्दी पूरा हो जाए। और पैसा कितना भी लगे दोस्तों, और आज का ज़माना है जो कहीं ना कहीं हर चीज़ पैसे से ही पॉसिबल है, इसलिए आपसे आग्रह करता हूँ कि पैसे की कमी इस परिवार को ना आने दें और जो भी इसमें योगदान करेगा दोस्तों उसका कहीं ना कहीं फल उसको जरूर मिलेगा। और किसी अधिक जानकारी के लिए आप मुझे फ़ोन कर सकते हैं, इसी नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। और आप सब लोगों से दोबारा से उम्मीद की दिल खोलकर जो भी है, मैक्सिमम पार्टिसिपेशन होनी चाहिए दोस्तों। मैं ये कह रहा हूँ कि जितने भी हमारे बच्चे गए हुए हैं, अगर वो सौ सौ रुपये भी दें, ज़्यादा नहीं कहता, बहुत हो जाता है। एक आदमी बार बार नहीं दे सकता और किसी पर बोझ डालना ठीक भी नहीं है। आप मैक्सिमम पार्टिसिपेशन करें और मैक्सिमम पार्टिसिपेशन तभी हो सकता है जब लोगों तक ये बात पहुंच सके। आप जहां भी बैठें इस बात की चर्चा करें, इस बात का लोगों में कहीं ना कहीं एक बात चलाएं। और इस वीडियो को दोस्तों अगर आपको लगता है कि इस बच्चे की मदद करना ज़रूरी है और हम सब लोगों का ये कर्तव्य बनता है, और इसमें दोस्तों छत्तीस बिरादरी का भाईचारा सामने आया निकल के, एक टेम्पो चलाने वाला ड्राइवर से लेके पंडित जी से लेके और जो हमारे गांव के सरपंच साहब हैं वो भी कहीं ना कहीं एक जाति विशेष से संबंध संबंधित हैं और उन लोगों ने शुरुआत की। इसके लिए हम सब और गांव रसीना आपका ताउम्र धन्यवाद ही रहेगा। आपके एहसान के नीचे हम दबे रहेंगे और हम चाहते हैं कि हमारा जो भाईचारा है वो बना रहे और इसके साथ साथ आगे से, क्योंकि ये मैंने पहले भी बताया कि अब जो जैसे जैसे संख्या वहाँ पर बढ़ेगी दोस्तों, बीमारी या इस ऐसी चीज़ें हमारे हाथ में नहीं है, ये परमपिता परमेश्वर के हाथ में है। लेकिन इन चीज़ों से समाज अगर एक हो, हम सब लोग एक हो, तो कहीं ना कहीं हम ज़रूर लड़ सकते हैं, टकरा सकते हैं और कहीं ना कहीं एक उज्जवल भविष्य की ऐसे बच्चों के लिए जिनको सही में मदद की ज़रूरत है हम कर सकते हैं। तो दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया आपका और उम्मीद करता हूँ आपसे। अब भी मैं जो पेटीएम नंबर है और अकाउंट नंबर है और जो गो फंड का जो लिंक है वो आपके पास ऑलरेडी होगा, फिर भी मैं दोबारा से कमेंट में भी और ऊपर भी डाल दूंगा। आप इस वीडियो को दोस्तों जरूर इन गांव के जितने भी बच्चे हैं इनके साथ जरूर शेयर करें। शुक्रिया दोस्तों, ओम तत्सत, नमस्कार।